आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नए वीडियो पर, जहां पर हम सीखते भी हैं और पैसा भी कमाते हैं। आइए चलकर जानें सिर्फ दो परसेंट की लिमिट क्यों है BIBCL पर, Bharat Biotech और BIBCL में क्या फर्क है और हमें क्या करना चाहिए इस टाइम पर स्टॉक में, क्योंकि जो ये स्टॉक जब इसने रन करनी शुरू की है तो ये बहुत अच्छी तरह से ऊपर तक जा रहा है। आगे की क्या प्रक्रिया हो सकती है, ये सब विश्लेषण करेंगे हम इस वीडियो में। आइए चलकर शुरुआत करते हैं। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले खबर से। जैसा आपको पता ही है कि Bharat Biotech की जो मेडिसिन है कोवैक्सीन, उसका एक्सपेक्टेशन है 2020 के एंड में वो कमर्शियल यूज के लिए रेडी हो जाएगी। तो इस खबर के चलते हुए ये स्टॉक बहुत तेजी से चल रहा है। आपको पता होना चाहिए Bharat Biotech स्टॉक मार्केट में लिस्टेड नहीं है, पर यूजुअली कोविड के चलते हुए ज्यादातर सब फार्मा स्टॉक्स ऊपर चल रहे हैं। यही केस है BIBCL, Bharat Immunological and Biological Corporation Limited का। ये स्टॉक करीब करीब दो परसेंट ऊपर सर्किट पर बंद हुआ है फ्राइडे को और तैंतालीस रुपए पैंतालीस पैसे पर ट्रेड कर रहा था लास्ट बंद करते हुए। बीएसई पर ही एक्टिव ट्रेड करता है, एनएसई में ये लिस्टेड नहीं है। अब अगर इसकी बात की जाए तो ये गवर्नमेंट की अंडरटेकिंग है और इसका जो स्पेशलाइजेशन होता है वो ड्रॉप्स, पोलियो ड्रॉप्स और किड्स मेडिकेशन बनाने में होता है। तो गवर्नमेंट जितनी भी मेडिकेशन देती है बच्चों को, पोलियो ड्रॉप्स और ये सब, वो इसके थ्रू बनाया जाता है। तो आपको पहले फंडामेंटल बिजनेस समझना है किसी कंपनी में इन्वेस्ट करने से पहले। अब अगर हम चलकर इसका आपको आगे बात बताएं, इसकी जो मार्केट का प्राइस चल रहा है, इसका वॉल्यूम देखिए, वॉल्यूम केवल थर्टी नाइन थाउजेंड शेयर ट्रेड हो रहे हैं। इसमें स्मॉल काउंटर है और स्मॉल वॉल्यूम भी है। तो आपको इस तरह से समझना है कि, और एवरेज वॉल्यूम इतना ही रहता है इसका, थर्टी नाइन थाउजेंड, फोर्टी थाउजेंड के आसपास इसका एवरेज वॉल्यूम है हर बार। तो आपको एक बात समझनी चाहिए कि इसका लॉन्ग टर्म का जब हम चार्ट देखेंगे तो आपको क्लियर इंफॉर्मेशन मिलेगी। और देखिए जैसा हमने बताया, इसका टू परसेंट यहाँ के बाद में जब इसका प्राइस तो ट्वेंटी सिक्स के ऊपर हो गया था तो यहाँ से इसका प्राइस टू परसेंट की सर्किट बना दिया था गवर्नमेंट ने, SEBI ने मिलकर। यहाँ तक ये पाँच परसेंट बढ़ रहा था, उसके बाद इसको दो परसेंट कर दिया गया। उसका रीजन है जो हम आपको बताएंगे अभी, पर पहले जरा इसका एक लॉन्ग टर्म का चार्ट दिखा जाता है आपको, तो आपको पता लगेगा कि क्या हो रहा है स्टॉक में। तो देखिए अगर लॉन्ग टर्म का चार्ट देखें तो काफी टाइम से स्टॉक नीचे था, बहुत ज्यादा नीचे गिरा हुआ था। इसका जो हाई था पिछले दो हज़ार सत्रह से लेकर वो सैंतीस रुपए अड़तीस रुपए तक का था। अब यहाँ पर इस स्टॉक में काफी ज्यादा तूफान आया, यहाँ से छह रुपए जब से ये कोविड के बाद चलने शुरू हुए, और फिर यहाँ से एक बार इसने रिट्रेस किया और फिर इसने अपवर्ड जर्नी कंटिन्यू की। उसके बाद उसने अभी यहाँ तक कोई डाउनफॉल नहीं दिखाया है। तो आपकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए इस स्टॉक में, ये सभी बताएंगे और साथ में ये विश्लेषण भी करेंगे कि क्या इसमें कुछ खतरा बन रहा है आगे आने वाले समय के लिए, ये सब बातें आपको बताएंगे। तो अगर उसके लिए हम सबसे पहले आपको अगर डेट चार्ट दिखाएं तो देखिए यहां से देखना शुरू कीजिए आप।
33 के बाद से इसमें थोड़ी सी वॉल्यूम बना था यहाँ पर, इसके बाद से कोई ज़्यादा वॉल्यूम नहीं है और स्टेप बाय स्टेप सीधा अपवर्ड सर्किट में कंटिन्यू कर रहा है। तो एक हेल्दी साइन नहीं है स्टॉक के लिए जो कि एक स्मॉल कैप कंपनी होनी चाहिए। आपको हम हमेशा बोलते हैं अपना पोर्टफोलियो डाइवर्सिफाई रखिए और अगर कोई स्मॉल कैप कंपनी है तो उसमें आपकी एग्जिट स्ट्रेटजी बहुत क्लियर होनी चाहिए। आप कितने पे एंट्री करेंगे, कितने पे एग्जिट करेंगे, हम अपनी स्ट्रेटजी बताते हैं। हमने क्या किया था इस स्टॉक में, हम लोगों ने इस स्टॉक को काफी पहले रिकमेंड किया था। जब ये न्यूज आई थी हमारे चैनल को आप देख सकते हैं, जब से हमारा चैनल शुरू हुआ है तब से हमने इसको रिकमेंडेशन किया है। तो इसका शेयर जो हमने रिकमेंड किया था वो करीब करीब यहाँ पर रिकमेंडेशन किया था हमारा अराउंड फोर्टीन फिफ्टीन रुपीज के आसपास। तो यहाँ से, और हमारा स्ट्रेटेजी क्लियर था, हम दो जगह पे इसको एग्जिट किए हैं। हमारा फाइनल टारगेट जो था और जो शॉर्ट टर्म टारगेट था वो दोनों पे हमने एग्जिट किया है। तो अट्ठाईस रुपए हमारा इसका शॉर्ट टर्म का टारगेट था। जब अट्ठाईस रुपए आया हमने कुछ नहीं सोचा, हमने वहां से एग्जिट किया। उसके बाद अड़तीस हमारा लॉन्ग टर्म का टारगेट था, वो भी बहुत जल्दी आ गया, हमने वहां से एग्जिट कर दिया है। Now we are totally out of the stock from our company as well as from our organisation as well as our client portfolio perspective. पर अभी भी ये ऊपर चल रहा है। Are we regretting it? No at all, not at all. आपने एक बार प्लान बनाया, प्लान पे एग्जीक्यूट कीजिए। अगर आप हम हम लोग निफ्टी और बैंक निफ्टी में एक्टिवली ट्रेड करते हैं, अगर आप उसमें इंटरेस्टेड हैं हमारी इंट्राडे सर्विसेज में तो आप हमारे को पेड सर्विस के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं, और या फिर अगर आप टेक्निकल वर्कशॉप चाहते हैं तो उसके लिए भी कांटेक्ट कर सकते हैं। पेड सर्विस के लिए आठ हज़ार फीस है for one month, technical workshop के लिए वन टाइम फीस है फाइव थाउजेंड रुपीज, और इसमें आपको एक हफ्ते का पेड सर्विस फ्री मिलेगा। तो अगर आपको ये सर्विस चाहिए तो please contact us, will be more than happy, our team will be more than happy to assist you. जैसा कल की निफ्टी की अगर बात की जाए, कल निफ्टी में फ्राइडे को हमने कुछ काम नहीं किया था क्योंकि हम लोग future retail and future other stocks में इंटरेस्टेड थे। कल न्यूज बेस्ड इंफॉर्मेशन थी तो वहां पे काफी अच्छा प्रॉफिट हुआ हम लोगों को। अब अगर हम इसका एक और व्यू देखें तो अगर इसका पंद्रह मिनट का चार्ट आपको दिखाएं तो आपको पता लगेगा कि हम क्यों बोल रहे हैं इसको आपको अवॉइड करने के लिए। देखिए कहीं भी कोई वॉल्यूम नहीं है, कहीं भी कोई विक्स नहीं है, हर बार अपर सर्किट है। तो अब इसमें प्रॉब्लम क्या होती है ऐसे स्टॉक में, जब ये चढ़ता है तो चढ़ता है, पर जब गिरने लगेगा तो आपको बेचने का भी मौका नहीं मिलेगा यहाँ पर। तो ये चीज आपको देखनी है। कुछ इंडिकेटर हैं जो आपको बता सकते हैं कि कहीं ये ओवर स्ट्रेस तो नहीं हो गया है, तो हम आपको बताते हैं। बुलिंजर बैंड एक बहुत ही अच्छा इंडिकेटर है जो आपको बता देता है कि ये क्या चल रहा है इस स्टॉक में। तो हम जरा इसको शॉर्ट करके बताते हैं आपको। तो देखिए, जब बैंड नैरो होता है तो वहां अच्छा टाइम होता है इन्वेस्ट करने के लिए। अब जब बैंड एक्सपेंड हो गया है, ये देखिए बैंड एक्सपेंड हो गया है और बैंड थोड़ा श्रिंक भी हुआ है क्योंकि उसकी लिमिट जो है वो पाँच परसेंट से घटकर दो परसेंट कर दी गई है, और जो कि बहुत अच्छा रीजन है उसको करने के लिए, क्योंकि इनोसेंट इन्वेस्टर ऐसे स्टॉक में बहुत जल्दी फंस जाते हैं जो जो लग रहा है उनको पाँच परसेंट बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, और फिर वो ऐसे लेवल पर खरीद लेते हैं जहां से उनको दिक्कत होती है आगे आकर।
फॉर एग्जाम्पल रुचि सोया एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। कुछ लोगों ने उसको नहीं खरीद पाए तो उन्होंने करीब करीब 1500 पे खरीदा है और अभी शेयर वो 700 के आसपास चल रहा है। सेम केस आलोक इंडस्ट्री, कुछ लोग नहीं खरीद पाए शुरू में, वो 58 59 के आसपास उन्होंने खरीदा और अभी वो शेयर करीब करीब उसने अपना क्रिटिकल सपोर्ट कल रात, कल फ्राइडे को तोड़ दिया है, 33 के नीचे अब ट्रेड कर रहा है। तो ये ये स्टॉक जो होते हैं आपको थोड़ा सेंसिटिव रहना है इन सब के बारे में। स्मॉल कैप कंपनीज में आप इन्वेस्ट कीजिए, पर अपनी फाइव परसेंट से ज़्यादा कैपिटल मत इन्वेस्ट कीजिए एक स्टॉक में, और आपकी एग्जिट स्ट्रेटजी क्लियर होनी चाहिए। तो इसकी वजह से भी ये थोड़ा सा डाउन रहा है, इसके अंदर है अभी, पर जिस तरह से कंटिन्यूस अपवर्ड कर रहा है ट्रेंड ये, I don't think it's a healthy sign for the stock and it might hurt some of the investors जो अब इतने हाई लेवल पर इसको इन्वेस्ट करेंगे। तो फ्रेश इन्वेस्टमेंट तो बिल्कुल नो है हमारी तरफ रिकमेंडेशन से। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, ये सारी मिस्टेक्स का जो हमने पूरे दो जनरेशन का मिस्टेक्स है वो हमने इस वीडियो में डाला है, seven mistakes to avoid in market. आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब टू चैनल और इस वीडियो को जरूर देखिएगा। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज इस वीडियो को देखिए, इसमें एटलीस्ट आपको अगर एक भी मिस्टेक लर्न करने के लिए मिली तो अच्छा है। अगर आपका इंटेंशन लर्न करने का है तो इसमें आपको बहुत अच्छे लर्निंग एक्सपीरियंस मिलेगा। यहाँ पर आपको Latest news बेस्ड Information मिलेंगी और एजुकेशन वीडियो भी मिलेंगे। तो अगर हम अपनी रिकमेंडेशन बोलें, आप प्लीज इस स्टॉक से एग्जिट हो जाइए। अगर आपने इसको लोअर लेवल पर कहीं पे भी खरीदा है तो वो आपके लिए बेटर रहेगा। दोस्तों वीडियो की इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो एक बार लाइक बटन जरूर दबाइएगा। अगर इसकी वैल्यूएशन देखी जाए तो मार्केट कैपिटलाइजेशन केवल एक सौ सतासी करोड़ की मार्केट कैपिटलाइजेशन है, कोई डिविडेंड नहीं देती है और इसकी इंडस्ट्री पीक भी नहीं अवेलेबल है। तो थोड़ा सा आप सावधान होकर रहिए ऐसे स्टॉक्स में। आ, इनका क्वार्टरली रिजल्ट अभी मार्च का भी पब्लिश नहीं हुआ है, जून का तो छोड़ ही दीजिए। और इसके साथ में जून की प्रमोटर स्टेक होल्डिंग जो है, एफ I की कोई होल्डिंग नहीं है, डी I की दो परसेंट है और अदर्स की अड़तीस परसेंट है। ये मुझे डर वाली बात लगती है, जब रिटेलर ने इतना सारा इन्वेस्टर लिया हुआ है, इसमें इन्वेस्टमेंट लिया हुआ है, जब गिरना शुरू करेगा तो ये कोई नहीं संभालेगा इसको। डीआई नहीं खरीदेंगे, एफआई नहीं खरीदेंगे, म्यूचुअल फंड नहीं खरीदेंगे, इंश्योरेंस कंपनी नहीं खरीदेगी, तो वो दिक्कत वाली बात है। आप थोड़ा सावधान होकर रहिएगा इस स्टॉक में, कुछ संकेत अच्छे नहीं मिल रहे हैं इसके। Please consult your financial advisor before investing and trading, as trading is a risky business. और जैसा हमने बोला, आपका जब अगर स्मॉल कैप स्टॉक में आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपका प्लान क्लियर होना चाहिए, कहाँ पे आपकी एंट्री होगी और कहाँ पे आपका फिनिश लाइन एग्जिट होगा, क्या आपका गोल है। उस गोल को पहुंचते के साथ ही आपको क्लियर हो जाना चाहिए कि आपने क्या करना है। जैसा हम अपना अपना बताएं, हमने हमारे को क्लियर था थर्टी एट पे हमें निकलना है, थर्टी एट इसका पिछले पांच साल का हाई था, तो थर्टी एट पे आते के साथ हमने कुछ नहीं देखा, हमारा ऑर्डर उस दिन एग्जीक्यूट हो गया सीधे के सीधे मार्केट कैपिटलाइजेशन पर, जितना मार्केट कैप था ऊपर उस दिन का थर्टी एट समथिंग, थर्टी एट फिफ्टी के आसपास। तो हमें कोई दिक्कत नहीं है। अब ये स्टॉक चाहे सौ रुपये भी चला जाए, I would not care about it, क्योंकि हमारी पैरामीटर के बाहर चले गए हैं, हमारे प्लान से अगेंस्ट है, हम लोग इसमें इन्वेस्ट नहीं करेंगे। हमारे पास चैनल पर छह सौ से ज़्यादा वीडियो हैं, आप कोई भी देख सकते हैं। और ये हमने बहुत शुरू में रिकमेंड किया था जब चौदह रुपए के आसपास था, हमें मोर देन हंड्रेड परसेंट रिटर्न मिला, that is more than enough for three months. अब दूसरे अपॉर्चुनिटीज हैं, हम वहां पर देखेंगे। जैसा बताया, stay with the plan, that's most important part.
दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा और टारगेट हमने बता दिया 38 का हमारा टारगेट था जो हमारा अचीव हो चुका है, हमने इस पोजीशन एग्जिट कर ली अपनी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो। जय हिंद।